देखिए डायमेंशन का एक एप्लीकेशन हमने <clears throat> इसके पहले बताया था कि एक सिस्टम ऑफ यूनिट को दूसरे सिस्टम ऑफ यूनिट में कैसे कन्वर्ट करेंगे बाय dimension method. अब आप कहेंगे तो टफ मेथड है, सिंपली हम कर सकते हैं, मीटर पर सेकेंड को अगर चेंज करना है किलोमीटर पर आवर में तो डिवाइड मल्टीप्लाई कर दो, वो ठीक है, लेकिन dimension method है। दूसरा इसका जो यूज है to check the correctness of any equation, किसी इक्वेशन की करेक्टनेस को चेक करना है कि कोई इक्वेशन करेक्ट है। तो एक तो तरीका हमारे पास ये होता है कि भाई, अ, हमें इक्वेशन आते ही हैं, हम लिखा होगा वी बराबर you plus A T, हम कहें हाँ सही है, वी बराबर you plus two A T गलत है, नहीं। डायमेंशन कहती है कि भाई आप dimension method से चेक करो। तो dimension method से चेक करने में हमने बताया था कि प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी यूज की जाएगी, कि अगर वेलोसिटी लिखी है तो velocity plus velocity is equal to the same type की फिजिकल क्वांटिटी को आपस में ऐड किया जा सकता है, सब्ट्रैक्ट किया जा सकता है, ठीक है, तब वो इक्वेट होंगी, ठीक है। तो जैसे हम चेक कैसे करेंगे, जैसे कि एग्जाम्पल हमने ले लिया, हमने कहा नंबर एक एग्जाम्पल में लेता हूं कि v बराबर u plus A T। अब ये इक्वेशन मालूम होना चाहिए कि v बराबर u plus A T क्या होता है। 90% केस में वो आपको दे ही देंगे क्या लिखा हुआ है, ये v क्या है, u क्या है, A T क्या है, दे देते हैं। लेकिन कुछ ऐसे वो बचपन वाले फार्मूले हैं, वो जानते हैं कि स्टैंडर्ड फार्मूले आप जानते होंगे, ठीक है। तो इन्होंने कहा भाई इस, ये करेक्ट है, इसको चेक करिए। उसके लिए लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड की डायमेंशन सेम होनी चाहिए। राइट हैंड साइड मतलब हर टर्म की डायमेंशन सेम होनी चाहिए, this term, this term, this term. जब हम राइट हैंड साइड की डायमेंशन लेंगे तो इसकी डायमेंशन प्लस इसकी डायमेंशन सेम होनी चाहिए। तो पहले हम लिखेंगे कि dimension of left hand side, तो v क्या होता है, फाइनल वेलोसिटी। तो अब उसकी कोई फाइनल डायमेंशन थोड़ी होती है, डायमेंशन डायमेंशन होती है। तो एल एच एस की डायमेंशन क्या होगी, एल टी इनवर्स वन। फिर dimension of R H S. अब देखो अलग अलग बुक का अलग अलग मेथड है। नियमता यह है डायमेंशन ऑफ you निकालें और डायमेंशन ऑफ ए टी निकालें, आर एच एस में अलग अलग डायमेंशन आपको निकालनी पड़ेगी। Dimension of U, dimension of U क्या होगी, L T inverse. Dimension of V A T, dimension of A T, तो ए इज what, acceleration होता है, तो इसकी डायमेंशन क्या हो जाएगी, L T inverse two into T, तो ये हो जाएगा, क्या हो जाएगा, एल टी इनवर्स वन। तो देखिए आर एच एस के दोनों टर्म की डायमेंशन सेम है, एल एच एस की डायमेंशन सेम है, ठीक है। तो आप लिखेंगे dimension of this is equal to dimension of this is equal to dimension of this, या आप डायरेक्ट लिख दो कि dimension of L H S is equal to Dimension of R H S. So given equation is dimensionally correct. नहीं, करेक्ट नहीं, डायमेंशनली करेक्ट। इसका पहले मतलब समझिएगा, राइटिंग थोड़ा गंदी है, क्या बताया जाए। देखो डायमेंशनली का मतलब ये होता है कि अगर यहाँ टू you लिखा होता तो क्या इक्वेशन सही है, क्या ये इक्वेशन सही है?
इक्वेशन गलत है।
इक्वेशन गलत है ना, लेकिन डायमेंशनली ये सही मानी जाएगी, क्योंकि डायमेंशन क्या कहती है भाई, ये वेलोसिटी तो है, तो इसलिए यहाँ पर वर्ड क्या यूज किया गया, डायमेंशनली ये करेक्ट है। ठीक है, नोट करिए इसको। जैसे ये एक <coughs> दिया है v बराबर रूट एफ बाई एम, और ये एक्चुअली में जो एफ बाई एम है ना, ज़्यादातर केसेस में टी बाई एम लिखा होता है। ये लफड़ा क्या है पहले ये समझ लीजिएगा। ये वेलोसिटी ऑफ ट्रांसवर्स वेव है। वेव आपने पढ़ी होगी ना, दो प्रकार की होती है, ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल। तो ट्रांसवर्स वेव, जैसे एक तार को टाइट कर दीजिए और टाइट करके ऐसे खींच के छोड़ दीजिए तो ये वेव चलना शुरू हो जाती है। तो ये वेलोसिटी ऑफ ट्रांसवर्स वेव यहाँ पर है, ठीक है। वी यहाँ पर क्या है, वेलोसिटी है। अब वेलोसिटी है, कोई भी वेव है, of transverse wave, of transverse wave. और जो एफ यहाँ पर है, जिसको कि 90% के केस में टी लिखा जाता है, ये टेंशन इन द स्ट्रिंग है। ये आपके क्वेश्चन में दिया हुआ है, टेंशन ऑफ स्ट्रिंग। भाई जब इसको आप स्ट्रिंग को थोड़ा टेंस करोगे, छोड़ोगे, तभी तो वाइब्रेट करेगी। और एम जो है वो मास पर यूनिट लेंथ है, मास पर यूनिट लेंथ है। और आपसे कहा गया कि CheckTheCorrectnessOfEquationByDimensionMethod, कि दिस इक्वेशन इज करेक्ट और नॉट, ये क्वेश्चन करेक्ट है या नहीं है। तो नियमता क्या होना चाहिए कि एल एच एस और आपने समझ लीजिए पहले एल एच एस और आर एच एस की डायमेंशन सेम होनी चाहिए। तो पहले हम डायमेंशन ऑफ एल एच एस लिखेंगे, डायमेंशन ऑफ एल एच एस, तो यानी कि dimension of V, L H S में क्या है, वी है ना, डायमेंशन ऑफ वी, और वी की डायमेंशन क्या होगी यहाँ पर, एल टी इनवर्स वन। तो यही चीज आर एच एस में आनी चाहिए। तो डायमेंशन ऑफ आर एच एस लिखते हैं, डायमेंशन ऑफ आर एच एस। तो टी है फोर्स, एफ है फोर्स, तो फोर्स की डायमेंशन क्या होती है,
M L T inverse two.
तो एम इसकी तो हो गई M L T inverse two upon M की क्या होगी,
Mass per unit length है तो एम एल इनवर्स वन।
मास, ये मास ऑफ द स्ट्रिंग नहीं है, जो आपकी पूरी रस्सी है ना, धागा जो है, जो स्ट्रिंग है, उसकी, उसका मास नहीं है, ये यूनिट लेंथ का मास है, मास अपान लेंथ है। तो इसका एम एल इनवर्स वन हो जाएगा, एम एल इनवर्स वन। और ये जो रूट है वो पावर में क्या कहाँ जाएगा, हाफ चढ़ जाएगा, एम से एम एल इनवर्स ऊपर जाके प्लस हो जाएगा तो ये एल स्क्वायर बन जाएगा, तो ये हो जाएगा एल स्क्वायर और टी इनवर्स टू की पावर हाफ। ये दोनों मल्टीप्लाई में है ना, और मल्टीप्लाई में जब कोई पावर चढ़ी होती तो पावर का क्या होता है, ये पावर का मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, एल टी इनवर्स वन। ठीक है, तो आपने क्या देखा कि dimension of L H S equal to dimension of R H S, तो आप लिखेंगे dimension of L H S is equal to dimension of R H S. So given equation is, given equation is dimensionally correct, dimensionally correct ही लिखा हुआ है, ठीक है, लिख दे अच्छा पूरा करेक्ट। ठीक, डायमेंशनली क्यों हमने बताया कि अगर यहाँ पर अंदर टू एफ लिखा होता, बाहर टू लिखा होता, तब भी वो करेक्ट माना जाता, जबकि फार्मूला गलत होता। ठीक है, नोट करिए इसको। देखिए जैसे क्वेश्चन दिया है इन्होंने, v is equal to, ये उसे तुमने नाम पूछा था इसको, pi P R to power four, pi P R to power four upon eight eta L, eight ये ईटा होता है, ईटा, ईटा एल, ये एन तरह बनता है, इनकी नाक ऐसे चुआ दी जाती है, तो ईटा है, ईटा नहीं है ये, ईटा, एट ईटा एल। ठीक है, जहां जो v है volume of the liquid of, ये v है volume of liquid flowing per second, volume of liquid flowing per second, flowing per second है, P है प्रेशर, प्रेशर है, R radius of tube है, रेडियस ऑफ ट्यूब है, ईटा है कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी है, कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी, विस्कोसिटी है, और L है length of the tube, length of tube. ये एक्चुअली पाइजुलेज फार्मूला है, ये जो फार्मूला है वो पाइजुले ने दिया था, तो पाइजुलेज फार्मूला है, P O I S E, P O I S E, Poiseuille's, S E U I double L, U I double L E, U I double L E, Poiseuille's formula है। इसका मतलब समझ लीजिए पहले आप। देखिए ये पहले विस्कोसिटी का मतलब समझिएगा, आपको विस्कोसिटी फिलहाल मतलब है नहीं, लेकिन मतलब तो समझना ही पड़ेगा आपको। देखिए जब पानी फ्लो होता है, जैसे आप बाल्टी में पानी ले लीजिए और उसको ऐसे हाथ डाल के घुमाइए, ऐसा तो ऐसे घूमता रहेगा, और छोड़ दीजिए आप, तो घूमता रहेगा वो। अच्छा, तो क्यों रुक जाएगा वो? थोड़ी देर बाद रुक जाएगा ना, क्यों रुक जाएगा?
क्योंकि पानी की जो लेयर्स है ना वो आपस में फ्रिक्शन क्रिएट करती हैं, एक दूसरे की वेलोसिटी को रोकने का प्रयास करती हैं। ये जो नेचर पानी का होता है उसी को विस्कोसिटी कहा जाता है। इसके बारे में आगे बात की जाएगी, फिलहाल तो हम डायरेक्ट डायमेंशन लिखेंगे, ठीक है। तो ये कह रहे हैं ये प्रूफ करिए कि आपका ये फार्मूला करेक्ट है, डायमेंशनली करेक्ट है, ठीक है। तो इसको प्रूफ करने का तरीका क्या वही है कि डायमेंशन ऑफ एल एच एस, ये आपका volume of liquid per second. पहले हम डायमेंशन ऑफ आर एच एस लेते हैं, थोड़ा सा बड़ा है इसलिए लिखे नहीं। Dimension of R H S, dimension of R H S, R H S में पाई की डायमेंशन होती नहीं, पी की डायमेंशन क्या होती है, प्रेशर, प्रेशर की डायमेंशन क्या होती
Force upon area M L
है, M L inverse one T inverse two, ठीक है।
L in
अच्छा आर तो रेडियस है, बोले तो एल, तो एल टू पावर फोर हो जाएगी अपान ईटा कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी है।
L
अब चूँकि अभी वो फॉर्मूला आपको प्रूफ नहीं कराया गया है तो डायरेक्ट आप पीछे से उसकी वैल्यू को दे करके,
force upon area into velocity gradient.
कहाँ पर है आपका कोफिशिएंट ऑफ,
Number eighty
बहुत लास्ट में लिखा होगा कहीं पर, ट्वेंटी थर्ड, क्या उसकी डायमेंशन लिखी हुई है,
twenty third twenty third number. M L inverse T inverse.
M L inverse one T inverse one, M L inverse one T inverse one. Actually होता क्या है ना कि जैसे ये आपकी जो हमने बताया था, जैसे ये लेयर जा रही हैं दो, तो आगे वाली लेयर आगे बढ़ने की कोशिश करेगी तो नीचे वाली इसको पीछे को धक्का मारेगी, ऐसे ही ये आगे बढ़ेगी ये पीछे धक्का मारेगी, तो इस लेयर के बीच में एक फोर्स काम करेगा। वो फोर्स प्रोपोर्शनेट होता है इनकी एरिया के और delta V upon delta X के, नहीं वेलोसिटी ग्रेडियंट, दूरी के साथ जो वेलोसिटी चेंज हो रही है उसके। और जब इसको इक्वल टू करते हैं ना तो यहाँ पर एक कांस्टेंट आता है, इसी को कहते हैं कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी। तो फोर्स की लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, M L T inverse two, delta X इधर आएगा ना मल्टीप्लाई में, तो इसका एल हो जाएगा, ए अपान में आएगा तो एल स्क्वायर हो जाएगा, और वी का क्या होगा, एल टी इनवर्स वन। इसको देखो जरा, एल स्क्वायर से एल स्क्वायर कट जाएगा तो एक एल नीचे बचेगा, तो M L inverse one T inverse one. तो यहाँ से आप निकालेंगे वैल्यू, ठीक है। मतलब निकालने का तरीका आपको मालूम होना चाहिए। तो इसको जरा कैलकुलेट किया जाए तो एम एम तो कट गया, ठीक है। अब देखो जरा ये भी कट जाएगा, एल, एल की पावर कितनी हो जाएगी यहाँ पर, एल पावर फोर। कुछ गड़बड़ है क्या,
Eight भी
एक मिनट, एल भी तो है, एक और भी तो है एल नीचे, सॉरी ये भी तो है यहाँ अभी, तो एल क्यूब बचेगा और टी इनवर्स वन बचेगा।
है सर लेंथ ऑफ
ये किसकी डायमेंशन हो गई, L H S R H S की। अब जरा एल एच एस पे आ जाओ, L H S dimension of L H S, L H S ये वी क्या है, वॉल्यूम नहीं है, वॉल्यूम पर सेकेंड, पर सेकेंड, तो यानी कि इसकी डायमेंशन क्या होगी, एल क्यूब अपान टी।
और एल क्यूब टी इनवर्स। तो आप लिखेंगे as dimension of L H S is equal to dimension of R H S, so given equation is dimensionally correct. ये आपका दूसरा यूज हुआ, ठीक है। अच्छा, मान लिया ये आपने फॉर्मूला आपको याद है ना, ये डायमेंशन लिख ली और इसकी नहीं समझ में आ रही कि क्या है, क्या लिखूं एल क्यूब, तो यही लिख देंगे, क्या जरूरत नहीं, ऐसा थोड़ी है, मालूम होना चाहिए। ठीक, नोट करिए इसको। देखिए ये पाइजुलेज फार्मूला है, अभी आपने इस फार्मूले की करेक्टनेस को चेक कर लिया, उन्होंने क्वेश्चन चेंज कर दिया। उन्होंने कहा कि इस पाइजुलेज फार्मूला में डायमेंशन ऑफ ईटा निकालो, ईटा की डायमेंशन निकालो। अब आप कहेंगे ईटा का फार्मूला आपका तो पीछे दिया हुआ है, उससे नहीं, इससे निकालो। तो पहले तो यहाँ से ईटा की वैल्यू निकालो, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, जब क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे क्या आएगा, eight V eta L is equal to pi P R power four. तो जब यहाँ से ईटा की वैल्यू लिखोगे तो क्या आएगा, pi P R power four upon eight V L. अब आपको डायमेंशन चाहिए, dimension formula of dimensional formula of eta चाहिए, तो इन सब की डायमेंशन रख दी जाए। पाई की कोई डायमेंशन होती नहीं, पी की डायमेंशन क्या होगी, M L inverse T inverse two, ये होता है ना। आर टू पावर फोर की क्या हो जाएगी, L two power four. V की डायमेंशन क्या होती है, L cube T inverse one, अभी हम निकाल चुके हैं भाई, वॉल्यूम पर सेकेंड है ना ये, L cube T inverse one, और एल की क्या हो जाएगी, एल हो जाएगी। अब देखो ध्यान से, पहले एम की बात कर लेते हैं, तो एम तो एक अकेला ऊपर है तो एम आ जाएगा, एल की पावर थ्री ए है और फोर हो जाएगी, और ये फोर से फोर कट जाएगी, बचेगी क्या, एल इनवर्स वन। अब यहाँ टी इनवर्स टू है और ये इनवर्स ऊपर जाके प्लस हो जाएगा तो टी इनवर्स वन हो जाएगा। क्या ईटा की यही डायमेंशन होती है? तो आपको ईटा की डायमेंशन यहाँ से निकालनी है, तो इनके फॉर्मूले से निकाल लीजिएगा। अब आप कहेंगे इतना इजी क्वेश्चन दिया क्यों, वो जानते थे कि वी को 90% केस में आप क्या लिखोगे, एल क्यूब लिखोगे, बस यहीं पर लफड़ा हो जाएगा, इसीलिए उन्होंने दिया। ठीक है, नोट करिए इसको।